Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं राज्य व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश UP ITI Admission 2023 का। अगर आपने यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं, फॉर्म अप्लाई करने के बाद आपको पता चल रहा है कि आपका जो फॉर्म होता है वो मिस्टेक हो गया है। मिस्टेक फॉर्म को आपको कैसे करेक्शन करना है, एडिट कैसे करना है, आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। अगर आपने यहाँ पे फाइनल सबमिट कर दिया है तो भी आप फॉर्म को कैसे करेक्शन करेंगे, इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आता है, ये अपडेट आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करेंगे, जिससे आने वाले जो भी अपडेट होंगे आपको मिल जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फॉर्म को करेक्शन करने के लिए सबसे पहले आपको इसका जो ऑफिशियल जो वेबसाइट का जो लिंक होता है हमारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया गया है। इसमें आएंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। आपको क्या करना है, ऊपर के ओर स्क्रॉल कर लेना है। ऊपर के ओर स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा संशोधन से रिलेटेड यहाँ पे कुछ बेसिक जो नोटिफिकेशन होता है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब नोटिफिकेशन में आपको यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि अभ्यर्थी अपने आवेदन को भरने तथा उसको भुगतान करने के पश्चात 48 घंटे तक संशोधन कर सकते हैं। मतलब कि आप अगर भुगतान कर चुके हैं और फाइनल सबमिट कर चुके हैं तो आप फॉर्म को 48 घंटे तक यहाँ पे क्या कर सकते हैं, फॉर्म को करेक्शन कर पाएंगे। अब कैसे करेक्शन करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले ऊपर के स्क्रॉल कर लेना है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा ऑनलाइन आवेदन। सेकंड में यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा अपूर्ण आवेदन पत्र को पूर्ण करें। थर्ड में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा यहाँ पे आवेदन आवेदन पत्र को प्रिंट करें। इसके बाद आपको यहाँ पे फोर नंबर में देखने को मिल जाएगा आवेदन पत्र को संशोधन करें। तो सिंपली आपको क्या करना है, आवेदन पत्र को संशोधन करें। इस वाले लिंक में आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर लेना है। तो सिंपली यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। जैसे इस वाले लिंक में क्लिक करेंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आपको करना क्या है ये मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपको एप्लीकेशन जो टाइप होता है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। आपने यहाँ पे गवर्नमेंट के लिए अप्लाई किया था या निजी के लिए, मतलब प्राइवेट या गवर्नमेंट संस्था किसके लिए यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किया था वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। रजिस्ट्रेशन आईडी आपको यहाँ पे ये नंबर होता है वो आपको फिल करना है, मोबाइल नंबर फिल करना है, जो भी डेट ऑफ बर्थ होता है इस कैलेंडर के माध्यम से आपको सेलेक्ट करना होगा। सबसे पहले डेट सेलेक्ट करेंगे, मंथ सेलेक्ट करेंगे, ईयर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो कैप्चा कोड होता है आपको क्या करना है, एज it is आपको फिल कर देना है। कैप्चा कोड आपको यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा होगा तो क्या करना है, रिफ्रेश कर लेना है और ये कैप्चा कोड को आपको इस वाले बॉक्स में फिल कर देना है। इसके बाद लॉगिन करें, इस वाले जो लिंक होता है इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो सिंपली मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। इसके बाद आगे का प्रोसेस होता है वो मैं आपको बताता हूँ।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जैसे लॉगिन कर लेते हैं तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे आपने फॉर्म अप्लाई किया था वैसे ही आपको यहाँ पे इंटरफेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे थ्री स्टेप आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले ऊपर के स्क्रॉल कर लेना है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा जो भी क्वालिफिकेशन होता है वो आप यहाँ पे एडिट कर पाएंगे। प्रीवियस में जाएंगे तो आप फर्स्ट स्टेप को भी यहाँ पे आप करेक्शन या एडिट कर पाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कौन कौन सा जानकारी आप यहाँ पे एडिट या करेक्शन नहीं कर पाएंगे ये मैं आपको बता देता हूँ। और इसके लिए आपको क्या करना होगा वो भी मैं आपको सोल्यूशन भी बता दूंगा। जैसे कि आपका नाम हो गया, रजिस्ट्रेशन जो जानकारी होता है जो फिल किया है आपने फर्स्ट में रजिस्ट्रेशन करते वक्त, वो जानकारी को आप यहाँ पे संशोधन नहीं कर पाओगे। जैसे आपका नाम हो गया, आपका जो भी यहाँ पे जो भी नाम हो गया, फादर का जो नाम होता है वो आप यहाँ पे चेंजेस नहीं कर पाओगे। माता जी का नाम होता है वो आप यहाँ पे चेंजेस नहीं कर पाओगे। जो भी जानकारी आपने यहाँ पे, जैसे कि आपका डेट ऑफ बर्थ हो गया, कैटेगरी हो गया, ये जानकारी आप यहाँ पे क्या कर पाएंगे, चेंज नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपने रजिस्ट्रेशन में ये जानकारी क्या किए हैं, मिस्टेक कर चुके हैं। अब इसके लिए भी क्या करना है वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे मैं बता देता हूँ कैसे करेक्शन करना है। जो भी यहाँ पे स्टेप वन टू थ्री जो भी यहाँ पे करेक्शन करना है उसमें क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर लेना है और क्या करते जाना है आपको यहाँ पे करेक्शन करते जाना है। करेक्शन करने के बाद आपको क्या करना है, डाटा को यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट में आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। अगेन यहाँ पे ओके क्लिक कर लेना है। इसी प्रकार स्टेप टू को भी आपको यहाँ पे करेक्शन कर देना है। जो भी आपको यहाँ पे जानकारी करेक्शन करना होगा वो आप यहाँ पे करेक्शन कर पाएंगे। करेक्शन करने के बाद डाटा को आपको सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो आपका जो डाटा होता है वो आपका यहाँ पे सेव नहीं होगा। इसके बाद आपका जो भी यहाँ पे प्रेफरेंस वगैरह होता है, यहाँ पे आईटीआई का जो प्रेफरेंस होता है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे ग्रुप ए, ए या ग्रुप बी के लिए, जिसके लिए भी आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। इसके बाद क्या करना है, डाटा को यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट में आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। सेव करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे सेव नहीं करते हैं तो आपका जो भी डाटा होता है वो आपका यहाँ पे सेव नहीं होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट क्या किए हैं, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जानकारी यहाँ पे मिस्टेक कर दिए हैं। रजिस्ट्रेशन जानकारी को आपको कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले इसका जो लॉगिन पोर्टल होता है, ये पेज होता है, उसमें मैं आ जाता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि कैसे आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जानकारी के लिए आपको फॉर्म अप्लाई करना है। आपको न्यू फॉर्म अप्लाई करने की आवश्यकता पड़ेगा, क्योंकि आपका जो नाम होता है, आपका पिताजी का नाम होता है, जो डेट ऑफ बर्थ होता है, ये आप किसी भी कंडीशन में यहाँ पे आप चेंज नहीं कर पाओगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे न्यू फॉर्म अप्लाई करेंगे तो बहुत सारे कैंडिडेट का मन में ये क्वेश्चन होगा कि हम फिर से फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो हमारा जो फॉर्म होता है वो रिजेक्ट तो नहीं होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका जो फॉर्म होता है वो आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, क्योंकि देखिए आपका जो नाम होता है, पिताजी का नाम होता है, आपका माताजी का नाम होता है, वो सेम नहीं होगा, डुप्लीकेट आपका यहाँ पे नहीं होगा, मतलब कि डाटा आपका सेम नहीं होगा, जिसके कारण यहाँ पे क्या होगा, संशोधन आपका यहाँ पे ये जो न्यू फॉर्म अप्लाई करेंगे इससे आपका कोई भी दिक्कत या परेशानी नहीं होगा। देख सकते हैं जैसे आपको कैसे करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आपका अप्लीकेंट का नाम होता है वो सेम आपको फिलअप करना है, जो भी आपका हिंदी में नाम होता है, पिताजी का नाम आपको जो भी होता है एज it is आपको फिलअप कर देना है, माता जी का नाम आपको फिलअप कर देना है, डेट ऑफ बर्थ आपको सही फिलअप कर देना है।
बस आपको चेंज करना है तो आपको मोबाइल नंबर यहाँ पे चेंज करना होगा, क्योंकि सेम मोबाइल नंबर से आप फिर से इस वाले वेबसाइट में क्या कर सकते हैं, फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाओगे। इसके लिए आपको फैमिली मेम्बर में किसी भी फैमिली मेम्बर का आपको क्या करना है, मोबाइल नंबर ले लेना है और आपको क्या करना है, फॉर्म को फिर से अप्लाई करना है। और आपको मिस्टेक नहीं करना है, माता जी का नाम, पिताजी का नाम और आपका नाम, यह जानकारी आपको क्या करना है, मिस्टेक नहीं करना है, आपको सही से फिलअप करके आपको यहाँ पे सेंड ओटीपी में क्लिक करेंगे और आपको फिर से रजिस्ट्रेशन करना है और आपको फिर से यहाँ पे क्या करना है, फॉर्म को अप्लाई करना है। तो इस प्रकार आपका जो रजिस्ट्रेशन जानकारी होता है वो आपका यहाँ पे संशोधन होगा। इसके अलावा आपका दूसरा कोई भी उपाय आपका नहीं होगा। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं क्लियरली यहाँ पे मेंशन किया गया है, कृपया माता का नाम सही प्रकार से यहाँ पे मतलब भरें, क्योंकि पंजीकरण के पश्चात किसी प्रकार का यहाँ पे संशोधन का अनुमति नहीं होगा। ये जानकारी आप यहाँ पे एडिट या करेक्शन कभी भी नहीं कर पाओगे। इसके लिए आपको क्या करना होगा, न्यू ही फॉर्म अप्लाई करना होगा। तो इस प्रकार जानकारी है, मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दिया है कि कैसे आपको यहाँ पे फॉर्म को करेक्शन करना है। फाइनल सबमिट कर दिए हैं तो फॉर्म को कैसे करना है, फाइनल सबमिट नहीं किए हैं तो फॉर्म को कैसे करना, करेक्शन करना है। अगर आपका यहाँ पे माता जी का नाम, पिताजी का नाम, आपका नाम मिस्टेक हो गया, रजिस्ट्रेशन जानकारी आपका मिस्टेक हो गया है, उसको कैसे करेक्शन करेंगे वो भी मैंने आपको इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दे दिया है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट का यहाँ पे अपूर्ण है, मतलब कि वो कैंडिडेट जो फॉर्म अप्लाई कर रहे थे और बीच में ब्रेक हो गया है, रुक गया है और आप उस फॉर्म को फिर से यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं, वो कैंडिडेट क्या करेंगे ये भी, ये भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जिसका आवेदन अपूर्ण है वो क्या करेंगे ये भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा अपूर्ण आवेदन पत्र को पूर्ण करें। इस वाले लिंक में आपको क्या करना है, क्लिक करके आपको आपका जो भी आवेदन होता है उसको पूर्ण कर लेना है। आवेदन को प्रिंट आउट निकालना है तो आप यहाँ से प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार जानकारी है। अगर आपको ये जानकारी पसंद आया हो, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। किसी प्रकार का क्वेरी हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। तो चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Take care, bye bye, thank you so much guys video last तक देखने के लिए।